स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग ये है क्लास फ़र्स्ट हिंदी की क्लास। तो आप लोग पार्ट थ्री पे देखिए। तो आज हम पढ़ेंगे चार वर्णों वाले बिना मात्रा के शब्द। यानी चार वर्णों वाले का मतलब है चार अक्षर वाले बिना मात्रा के शब्द। यानी जो अक्षर चार वाले अक्षर है उस पर कोई मात्रा नहीं लगा हुआ है और उसको बोलती है बिना मात्रा के शब्द। ठीक है। चार वर्णों वाले अमात्रायिक शब्द ये है, यानी चार अक्षर वाले अमात्रायिक का मतलब है बिना मात्रा के शब्द ये सब ही, यानी इस पे कोई मात्रा, इस चार वाले अक्षर पे कोई मात्रा नहीं लगा हुआ है और ये सब क्या है, बिना मात्रा के शब्द है। ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आचा का ना अचकन, अचकन का मतलब है लॉन्ग कोट, यानी जो लंबा सा कोट होती है उसको बोलती है अचकन। काटा हाला कटहल, कटहल का मतलब है एक सब्जी का नाम है, उसको बोलती है हम कटहल। थारा मासा थर्मास, थर्मास में हम चाय या पानी रखती है उसको बोलते हैं हम थर्मास। पाना गाटा पनघट, पनघट का मतलब कुआँ या नदी जहाँ से हम पानी लाती है उसको बोलती है पनघट। आदरक का अदरक, अदरक का मतलब जिंजर, जो हम चाय या सब्जी में डालती है उसको बोलती है अदरक। आमा रखा अमरक, दामा ला दमकल, दमकल का मतलब है जो आग बुझाने की मशीन या गाड़ी, उसको हम बोलती है दमकल। सारा का सा सर्कस, सर्कस का मतलब जो छोटे बच्चों को खेल दिखाने के लिए लाती है आ, उसको बोलती है सर्कस। पा जमा ना जमा गा जमा टा, पा ना गा टा पनघट, पनघट का मतलब ही कुआँ जिसे हम पानी लाती है, जो यहाँ पर पिक्चर बना हुआ है उसको बोलती है पनघट। ठीक है। सारा का सा सर्कस, सर्कस का मतलब ही छोटे बच्चों को खेल दिखाने के लिए लाती है, उसमें बहुत सारे खिलौने होती है, जैसे कि यहाँ पर आ, ये जोकर आ, किस पे बैठे हैं, सर्कस पर बैठे हैं। तो इसी तरह उसमें बहुत सारे खिलौने होती है, यानी छोटे बच्चों को खेल दिखाने के लिए लाती है उसको बोलती है सर्कस। ठीक है। तो यहीं तक आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है और एग्ज़ाम के लिए आप लोग तैयारी करना है। ठीक है। अगर आप लोगों को कुछ पूछना है तो आप लोग मुझे कॉल करके या मैसेज करके पूछ सकते हो। ठीक है बच्चों, तो कल हम फिर मिलेंगे। Bye bye, take care.